हेलो पढ़ाई करने वाले मित्रों, मैं डॉक्टर भारती परमार अपने learning platform visual art and G K tutorial पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज का ये वीडियो है प्रसिद्ध भारतीय जो रचनाएं हैं, ग्रंथ हैं और उनके रचनाकारों पर, और ये है इसका पार्ट वन। और ये सारे ही स्तर की कला परीक्षा में पूछा जाता है, चाहे वो किसी नेशनल एग्ज़ाम हो, N V S, K V S, D triple S B हो, या फिर आर पी एस सी हो, या किसी भी इस तरह के कोई भी आर्ट एग्ज़ाम होगा, इस सब में ये प्रश्न जरूर आते हैं। और नेट जे आर एफ के लिए तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसमें पच्चीस प्रश्न रहेंगे और आप बताइएगा कि आपके पच्चीस में से कितने प्रश्न सही हुए हैं। आप एक पेन पेपर लेकर बैठें और अपने आंसर लिखते जाएं। और अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, अपने स्टडी ग्रुप में शेयर कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो आइए देखते हैं प्रसिद्ध ग्रंथ, रचनाएं और उनके रचनाकार। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक आनंदवर्धन द्वारा लिखित है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ध्वन्यालोक। ध्वन्यालोक को आनंदवर्धन जी ने लिखा था। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक पाणिनि ने लिखी है? तो पाणिनि ने लिखी थी अष्टाध्यायी। आंसर है ऑप्शन डी, अष्टाध्यायी। और ये लिखी थी उन्होंने लगभग पाँच सौ ईसा पूर्व। पाणिनि ने लिखी है अष्टाध्यायी लगभग पाँच सौ ईसा पूर्व में। प्रश्न नंबर तीन है, भरत मुनि रचित नाट्य शास्त्र का समय क्या है? तो भरत मुनि ने जो नाट्य शास्त्र लिखा उसका समय है प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए, प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व। दूसरा प्रश्न है, चौथा प्रश्न है मतलब कुमार संभव व रघुवंश के रचयिता कौन है? तो कुमार संभव व रघुवंश लिखा था कालिदास जी ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन सी, कालिदास। प्रश्न नंबर पाँच है, धनपाल द्वारा रचित है। तो धनपाल ने लिखा था तिलक मंजरी। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी, धनपाल द्वारा रचित है तिलक मंजरी, जो कि जिसका समय है दसवीं शताब्दी। याद रखिए, तिलक मंजरी का समय है दसवीं शताब्दी। अगला है, कला विलास के रचयिता हैं। तो कला विलास जो लिखा है वो लिखा है क्षेमेंद्र जी ने। आंसर है ऑप्शन बी, क्षेमेंद्र। और ये कश्मीर के कवि थे, कश्मीर के रचयिता थे ये क्षेमेंद्र। इन्होंने लिखा है कला विलास।
अगला प्रश्न है, पतंजलि ने लिखा है। और एक बात और बता दूं आप आपको मैं कि कला विलास के साथ साथ इन्होंने बृहद कथा मंजरी भी लिखा है। क्षेमेंद्र ने कला विलास लिखा है और वृद्ध बृहद कथा मंजरी लिखा है। अगला प्रश्न है, पतंजलि ने लिखा है। तो पतंजलि ने लिखा है यहाँ पर महाभाष्य। आंसर है ऑप्शन ए महाभाष्य लिखा है पतंजलि ने। अगला है, भारतीय चित्रकला के लेखक हैं। भारतीय चित्रकला पुस्तक जो लिखी है वो लिखी है वाचस्पति गैरोला ने। आंसर है ऑप्शन ए वाचस्पति गैरोला। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक जरूर करिएगा। अगला है, प्राचीन भारतीय परंपरा और इतिहास के लेखक हैं। तो प्राचीन भारतीय परंपरा और इतिहास लिखा है रांगेय राघव ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी रांगेय राघव। प्रश्न नंबर दस है, कल्पसूत्र के रचयिता हैं। तो कल्पसूत्र लिखा था ऑप्शन ए भद्रबाहु जी ने। आंसर है ऑप्शन ए भद्रबाहु ने लिखा है कल्पसूत्र और ये जैन धर्म की कृति है। अगला है, गीत गोविंद और भगवत पुराण के रचयिता हैं। तो गीत गोविंद और भगवत पुराण दोनों लिखा है जयदेव ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए जयदेव। गीत गोविंद और भगवत पुराण लिखा है जयदेव ने। अगला प्रश्न है, रसिक प्रिया और नल दमयंती के लेखक हैं। तो रसिक प्रिया और नल दमयंती लिखा था केशवदास ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन सी केशवदास। इसके साथ ही साथ उन्होंने लिखा था कवि प्रिया। याद रखिए कवि प्रिया, रसिक प्रिया और नल दमयंती लिखा है केशवदास जी ने। अगला है, दश कुमार चरित्र के लेखक हैं। तो दश कुमार चरित्र जो है वो लिखा है आचार्य दंडी ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए आचार्य दंडी द्वारा लिखा गया है दश कुमार चरित्र और इसका समय है लगभग सात सौ ईस्वी। और उन्होंने काव्यादर्श भी लिखा है, दश कुमार चरित्र भी लिखा है और काव्यादर्श भी लिखा है आचार्य दंडी ने। अगला प्रश्न है, तिलक मंजरी के लेखक हैं। तो तिलक मंजरी को लिखा था धनपाल ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए धनपाल द्वारा लिखा गया है तिलक मंजरी और जिसका समय है लगभग दसवीं शताब्दी।
प्रश्न नंबर पंद्रह है, गढ़ राजवंश का इतिहास लिखा। तो गढ़ राजवंश का इतिहास ये जो लिखा है ये लिखा है मोलाराम ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए मोलाराम, जो एक चित्रकार भी थे। अगला है वज्र देदत्ती प्रज्ञा पारमिता, इसे किसने लिखा है? तो इसको लिखा था बोध कुमार जीव ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन सी बोध कुमार जीव ने लिखा है। अगला प्रश्न है स्टडीज इन इंडियन पेंटिंग के लेखक हैं। तो स्टडीज इन इंडियन पेंटिंग लिखा था, आंसर यहाँ पर N C Mehta option B, ये एन सी मेहता ने लिखा है स्टडीज इन इंडियन पेंटिंग। अगला है मॉडर्न आर्ट इन इंडिया और रिचुअल आर्ट ऑफ इंडिया, ये दो पुस्तकों के नाम हैं, इसे किसने लिखा है? तो modern art of India and ritual art of India लिखा है अजीत मुखर्जी ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी, ये दोनों किताबें लिखी हैं अजीत मुखर्जी ने। अगला प्रश्न है मेवाड़ पेंटिंग के लेखक हैं। तो मेवाड़ पेंटिंग जो लिखी थी वो लिखी थी मोती चंद्र जी ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए मोती चंद्र ने लिखी है मेवाड़ पेंटिंग। अगला है बसोली पेंटिंग और कांगड़ा वैली पेंटिंग के लेखक हैं। तो ये दोनों ही पुस्तक लिखी हैं एम एस रंधावा जी ने। आंसर है यहाँ पर option B M S Randhawa ji ने लिखी है बसोली पेंटिंग और कांगड़ा वैली पेंटिंग। अगला प्रश्न है इक्कीस नंबर का, भारतीय कला का सिंहावलोकन और रूपावली के लेखक हैं। तो भारतीय कला का सिंहावलोकन और रूपावली ये दोनों जो लिखी हैं वो लिखी है नंदलाल बसु जी ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए नंदलाल बसु जी द्वारा लिखी गई हैं दोनों किताबें, भारतीय कला का सिंहावलोकन और रूपावली। अगला प्रश्न है मास्टरपीसेज ऑफ राजपूत पेंटिंग के लेखक हैं। तो मास्टरपीसेज ऑफ राजपूत पेंटिंग लिखी थी ओसी गांगुली जी ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी ओसी गांगुली। अगला प्रश्न है the Hindu view of art के लेखक हैं। तो the Hindu view of art लिखा है डॉक्टर मुल्कराज आनंद ने। आंसर है option A doctor Mulk Raj Anand, इन्होंने लिखी है the Hindu view of art. इसके साथ ही साथ इन्होंने मार्ग पत्रिका का संपादन किया है और इसके संस्थापक भी थे मार्ग पत्रिका के। अगला है आइडियल ऑफ ईस्ट के लेखक हैं। तो आइडियल ऑफ ईस्ट लिखी है ओकाकुरा ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए ओकाकुरा द्वारा लिखी गई है आइडियल ऑफ ईस्ट। ये भी एक चित्रकार थे।
अगला है रस मीमांसा के रचनाकार हैं। तो रस मीमांसा जो लिखी गई है वो लिखी है डॉक्टर आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने लिखी है रस मीमांसा। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है आप लोगों के लिए, the painting of Ajanta ग्रंथ नाइनटीन सिक्सटी फाइव के लेखक कौन हैं? प्रश्न है the painting of Ajanta ग्रंथ नाइनटीन सिक्सटी फाइव के लेखक कौन है? ऑप्शन है कलिंगवुड, शैलेंद्र नाथ डे, मदनजीत सिंह या शिलादित्य सरकार। आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और अगर आपको नहीं आता है तो अगला जो इसका पार्ट आएगा पार्ट टू, उसमें मैं इसका आंसर बताऊंगी। और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी आप बताइएगा। पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए। Good luck.